जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, जरूर बताइएगा। आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रही हूं जिसके अंदर ना आपको चौराहे पर जाना है, ना आपको किसी पेड़ के नीचे जाना है, ना आपको किसी मंदिर में जाना है, बल्कि आपको अपने घर के अंदर एक सिक्के के सामने बोल देना है ये मंत्र और अपने पति के पर्स में रख देना है और वो जीवन भर के लिए आपके साथ, आपके पास रहेंगे। ये केवल आप अपने पति के लिए नहीं कर सकते, ये आप उन सभी लोगों के लिए कर सकते हैं जिनसे आप प्यार करते हैं। अगर आप उनको पर्स में रखकर ना दे पाए ना, तो आप उनको गिफ्ट भी कर सकते हैं किसी चीज़ में लगाकर, या आप उनको थोड़े और पैसे मिलाकर गिफ्ट कर सकते हैं कि ये हमारी तरफ से आप रख लीजिए, या ये कहीं से मिला था मंदिर से, ये आप रख लीजिए। कुछ भी कहेंगे क्या, कैसे देंगे वो आप जाने, लेकिन आप जिसको भी अपने साथ चाहते हैं, जिससे आप बहुत अथाह का प्यार करते हैं, आप उसको अपना बनाना चाहते हैं, तो ये छोटा सा सरल सा उपाय जरूर करेंगे। लेकिन इससे पहले बहुत सारी चीजें जो आपका जानना बहुत जरूरी है, जिसमें सबसे पहली बात ये कि मैं कौन हूँ। मैं आपकी एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। चूंकि आपकी सारथी हूँ इसीलिए आपको जीवन का सार देने चली आती हूँ। बात कर रहे हैं सिक्कों की, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी एक दिव्य प्रयोग जिसको करने से आप अपने घर के अंदर धन की वर्षा कर सकते हैं। आपने अक्सर देखा होगा बहुत सारे मंदिरों में जब हम जाते हैं तो हम वहां पर सिक्का चिपका के आते हैं और ऐसा कहते हैं कि ऐसा करने से हमारी विश पूरी हो जाती है। तो ये काम आप अपने घर में क्यों नहीं करते? माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए ये छोटा सा सरल सा उपाय आप अपने घर में भी करिए। आपके घर के अंदर साउथ वेस्ट की जो वॉल हो, आपके घर की साउथ वेस्ट की जो दीवार हो, उस पर आप एक लाल रंग के लोटस की पेंटिंग लगा दीजिए या तस्वीर लगा दीजिए, या आप प्रिंट आउट भी लगा सकते हैं। और इसके ऊपर आप एक सिक्का चिपका दीजिए, एक रुपए का, दो रुपए का, पांच रुपए का, दस रुपए का, जो आप चाहे वैसा सिक्का चिपका दीजिए। शुक्रवार को शाम के समय आप ये कार्य करेंगे और इस सिक्के के ऊपर आप एक हल्दी का तिलक लगा देंगे। अपनी मनोकामना आंखें बंद करके माँ लक्ष्मी को स्मरण करके बोल देंगे और फिर देखिएगा कैसे आपकी बिगड़ी बनने लगती है। करोड़ों का कर्जा होगा तो उतर जाएगा, जॉब परमानेंट नहीं हो रही होगी तो होगी, आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा होगा तो मिलेगा। माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थिर रूप से रहेंगी, आपके जीवन के अंदर प्रगति अपने आप होने लगेगी। दस सिक्के ले लीजिए, कोई भी सिक्के ले लीजिएगा। आप अगर विदेश में है तो विदेश के सिक्के ले लीजिएगा, देश में है तो देश के सिक्के ले लीजिएगा। आप जहां पर हैं वहां की करेंसी लीजिएगा। दस सिक्के ले लीजिएगा। इन दस सिक्कों के साथ आप पांच लौंग रख दीजिए और थोड़ा सा कपूर रख दीजिए। उसके बाद ये सारी की सारी चीजें आपको अपने घर के ईस्ट पोर्शन में गुरुवार के दिन सुबह सुबह बारह बजे से पहले स्थापित कर देनी है। ईश्वर का स्मरण करना है और आपको लगातार ग्यारह दिन यहाँ पर धूप बत्ती जरूर दिखानी है। आपकी जो भी मनोकामना हो, आपको विदेश जाना हो, आपको बड़े कॉलेज में एंट्रेंस चाहिए हो, आपको किसी बड़ी पोस्ट पे जाना हो, आपको कहीं बहुत बड़ी सक्सेस पानी हो, आपके जीवन की जो भी अभिलाषा हो वो आप बोल दीजिएगा। और उसके बाद आप ये लौंग और कपूर ये आप ठाकुर जी के सामने जाकर रख दीजिएगा ग्यारह दिन बाद, और ये सिक्के लाल पोटली में बांधकर आप ठाकुर जी के मंदिर में अर्पित कराइएगा। अगर कोई व्यक्ति बहुत बीमार है आपके घर में और उसका रोग खत्म नहीं हो रहा है तो आप एक सिक्का ले लीजिए। इस सिक्के के ऊपर आप एक नींबू रख दीजिए और उस व्यक्ति के ऊपर से सात बार एंटी क्लॉकवाइज आप इस सिक्के और नींबू को घुमा दीजिए। सिक्का और नींबू ले जाकर चौराहे पर रखिए और नींबू को चार फाड़ी में काट कर छोड़ आइए। छोटे छोटे दिव्य प्रयोग हैं, जीवन में करेंगे तो इससे आपके जीवन में गजब का बदलाव जरूर आएगा। रातों रात अगर आप चाहते हैं कि आपकी ड्रीम्स पूरे हो जाएं, ड्रीम्स कैसे भी हो सकते हैं। मेरा तो बहुत छोटा सा सपना है कि मेरे ठाकुर जी की हमेशा मुझ पे दया और कृपा बनी रहे, बस मेरी राधा रानी का प्यार मुझे हमेशा मिलता रहे। बस इसके लिए मैं एक छोटा सा काम हमेशा करती हूँ, आप भी जरूर करिएगा। आपकी भी कोई ना कोई ड्रीम्स होंगे, कोई ना कोई सपना होगा जो आप चाहते होंगे कि आपका पूरा हो जाए, तो आप क्या करेंगे? एक सिक्का लीजिए, इसके ऊपर रोली, चावल, कुमकुम आप अच्छे से लगा दीजिए। उसके बाद इसे एक पीले रंग के कपड़े के ऊपर रखिए। उसके बाद गणपति जी का स्मरण करिए और आप इस कपड़े को बांध कर इस सिक्के को अपने ठाकुर जी के श्री चरणों के पास रख दीजिए। आपकी जब विश पूरी हो जाए तो इस पैसे में थोड़ा और पैसे मिलाकर आप ठाकुर जी का भोग श्रृंगार जो चाहें वो करा दीजिएगा। आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाए तब आप ठाकुर जी को धन्यवाद स्वरूप ये भेंट जरूर दीजिएगा। चलिए, एक रुपए का सिक्का, उससे आप किसी को भी अपना बना लेंगे, किसी को भी अपने वश में कर लेंगे। जी हाँ, कैसे? एक रुपए का सिक्का ले लीजिए, इसके ऊपर एक सुपारी रखिए। इस सुपारी के ऊपर आप सिंदूर डालेंगे। कौन सा सिंदूर? पीला वाला सिंदूर। कितनी बार? 108 बार। और जब भी आप डालेंगे तो आप बोलेंगे क्लिम। क्लिम बोलते हुए आप ये सिंदूर सुपारी के ऊपर अर्पित करेंगे। उसके बाद आप ये सिक्का एक लाल रंग के कपड़े के ऊपर रख लेंगे और आप 3 बार बोलेंगे त्रिम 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 और इस पे थोड़े से चावल डाल देंगे। जिस व्यक्ति को आप चाहते हैं कि वो आपसे प्यार करे, आपके साथ रहे, हमेशा के लिए आपका हो जाए, जिसे आप ये सिक्का गिफ्ट करने वाले हैं, उस व्यक्ति का आप 5 बार नाम लेंगे और बोलेंगे क्लिम। 5 बार नाम लेंगे और बोलेंगे क्लिम। उसके बाद में आप ये सिक्का उस व्यक्ति को दे देंगे। अब जो आपके पास सुपारी है और जो सिंदूर आपने उसके ऊपर छिड़का था, ये सारी चीजें आप एक कांच की कटोरी या एक कांच की छोटी सी डिब्बी के अंदर डालकर अपने पास हमेशा रखेंगे। ध्यानपूर्वक रखिएगा, पवित्र जगह रखिएगा और इसे हमेशा अपने साथ रखिएगा। देखिएगा, अगर वो व्यक्ति आपसे हजारों कोस दूर भी बैठा है तब भी वो आपके पास खिंचकर आएगा, क्योंकि लोहा अगर वहां है तो चुंबक आपके पास है। ये आकर्षण आपका खाली कभी नहीं जाएगा। मैं फिर आऊंगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेके। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा। ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं।
अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।